2024 का लोकसभा चुनाव होने वाला है, जिसको लेकर manish kashyap ने कमर कस लिया है। लेकिन सवाल उठता है कि वो किस पार्टी से आएंगे, और आप लोगों को बता चुके हैं हम पिछले video में कि उनको किसी भी पार्टी से टिकट नहीं मिला है। manish kashyap इस बार के चुनाव में निर्दलीय जो है वो खड़ा होने वाले हैं, चुनाव लड़ने वाले हैं, क्योंकि पूर्वी चंपारण से राधा मोहन जी को टिकट मिल चुका है, वहीं पश्चिमी चंपारण से संजय जायसवाल को टिकट मिल चुका है, manish kashyap को टिकट नहीं मिला, इसीलिए वो निर्दलीय खड़ा होंगे। लेकिन सवाल यह रहेगा कि इस चंपारण में वो कौन सा मुद्दा है जिस मुद्दे को लेकर जो है चुनाव लड़ा जाएगा, वो कौन सा ऐसा कार्य है जो इस बार लोकसभा चुनाव जीतने के बाद हमारे मंत्री जो है उसे पूरा करेंगे, और कौन-कौन सा वादा जनता को देकर जो है जनता का वोट लेंगे। हमारे साथ ब्रज श्रीवास्तव जी हैं जो ग्लोबल यूथ पीस कमेटी के चेयरमैन हैं और ये दिल्ली से आए हुए हैं। हम आज इनसे इंटरव्यू लेंगे, हम इनसे जानेंगे कि चंपारण के हैं, दिल्ली में रहते हैं, लेकिन आज चंपारण में आए हैं और वोट देने के दिन भी आएंगे, तो क्या ये किनको चुनेंगे, कौन से विकास को पर बात करेंगे और कौन से विकास को डेवलप करने के लिए ये वोट देंगे, हम इनसे जानेंगे। ब्रज जी, Indian Times News पर स्वागत है।
बहुत बहुत धन्यवाद सुनील जी आपके और आपके पूरे दर्शक को, और इस जैसे ज्वलंत और जो समाज के ग्रासरूट लेवल से जुड़े हुए जो मुद्दे हैं उसको उठाने के लिए, क्योंकि चुनाव तो हर बार आता जाता रहता है, लेकिन चुनाव के साथ साथ जो सामाजिक मुद्दे हैं उसको एक प्रकाष्ठा पे और उसको जनप्रतिनिधि और जनता तक पहुंचाने का जो काम है आप मीडिया और सभी मीडिया लोग इसको मिलकर कर रहे हैं।
जी।
सो बहुत बहुत धन्यवाद आपका। और आगे हम चर्चा करेंगे इस पे कि जो चुनाव का जो मुद्दा है अभी के समय में हमारे साथ कि पूर्वी चंपारण, खासकर जहां से मैं बिलोंग करता हूं, पूर्वी चंपारण और पश्चिमी चंपारण, क्योंकि मैं खुद पश्चिमी चंपारण के क्षेत्र से आता हूं, तो काफ़ी सारे मसले हैं जिस पे मसले पे विचार होना अभी बाकी है जनता की समस्याओं तक, क्योंकि जो ग्रासरूट लेवल की समस्या है, ग्रासरूट लेवल it means जो मतलब जीरो पॉइंट पे जो लोग रह रहे हैं, जो जीरो वोटर्स हैं जो हमारे, क्योंकि वोटर्स के बाद बहुत सारी चीज़ें सामने आ जाती है कि वोटर्स के बाद ऊपर कौन, उससे ऊपर कौन, जो जनप्रतिनिधि तक बात नहीं पहुंच पाता है।
जी। जी। नहीं पहुंच पाती।
तो इस सभी काम के लिए आप जैसे मीडिया लोग करता है, इसलिए आपको बहुत बहुत आभार।
जी, अब ब्रज जी, हमारा पहला सवाल है कि इस बार जो है manish kashyap निर्दलीय चुनाव लड़ रहे हैं, बाकी और देखा जाए पूर्वी चंपारण और पश्चिमी चंपारण से, चाहे वो राधा मोहन जी है, संजय जायसवाल जी है, ये कई सालों से जो है एक ही जगह से चुनाव लड़ रहे हैं और जीत रहे हैं। उसी समय में क्या manish kashyap इस, अ, मतलब युद्ध को, इस चुनाव को क्या वो जीत पाएंगे, नहीं जीत पाएंगे, क्या समस्या होगी?
देखिए, चुनाव से पहले तो ये निर्णय हम या कोई भी लेना ये नहीं हो पाएगा कि कौन जीत पाएगा कौन नहीं हार पाएगा, लेकिन ऐसा जनता और जनता के जो चुने हुए प्रतिनिधि, जो election के बाद मतगणना के बाद पता चलेगा कौन जीतेगा, लेकिन जनता का जो विचार है, जनता के विचार यही है कि जो संस्था या जो कोई भी, अगर हम पार्टी की बात करें, बीजेपी की बात करें, राजद की बात करें, कांग्रेस की बात करें या जदयू की बात, जितने भी पार्टियां हैं हमारे bihar में एक्टिव पार्टीज़ हैं, उन उन उस वो संस्था से जो प्रतिनिधि हैं उनका काम क्या है ग्रास रूट लेवल पे और किस तरह से काम को वो लोग जनता को लाभान्वित कर रहे हैं, ये सबसे ज़्यादा मुद्दा है।
जी, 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 जी। जी।
तो इन सभी कामों के मुद्दे पर जनता इस बात को एनालाइज करेगी कि कौन जीतेगा कौन हारेगा, क्योंकि परिस्थिति हमारे सामने ऐसा है कि जनता भी अब वो चीज़ नहीं रहा कि अलग अलग मुद्दे को किसी को मतलब लोक लुभावन नीतियों के माध्यम से लोग कोई भी पार्टी प्रतिनिधि उसको लुभा ले।
कौन हारेगा? करके।
लेकिन अभी परिस्थिति यह है कि जो जेन्युइनिटी है, जो ग्रासरूट की समस्याएं हैं, जो प्रतिनिधि उस चीज़ को आगे लेके आएंगे, जो
लेकिन वो ग्रासरूट वाले कौन सी ऐसी काम है या कौन सा ऐसा मुद्दा है जिस मुद्दे पे काम होना चाहिए वाकई में?
सबसे सबसे पहले तो मैं आपको बता देना चाहता हूं कि पूर्वी चंपारण और पश्चिमी चंपारण बापू के कर्मभूमि रहा है।
जी।
बापू के कर्म भूमि होने के नाते यहाँ पे जो विकास की जो नीतियाँ हैं या विकास की जो रणनीति तय होनी चाहिए थी, सबसे पहला कि विकास किसी भी क्षेत्र का किस विषय पे होता है, शिक्षा सबसे महत्वपूर्ण मुद्दा।
जी जी। जी।
तो मैं ज़्यादा स्पेसिफिक bihar के और किसी पार्टिकुलर एरिया के बारे में नहीं बात करूँगा, मैं बात करूँगा अभी के अभी कि पश्चिमी चंपारण पूर्वी चंपारण में शिक्षा और स्कूल्स की जो बेसिक स्कूल की जो समस्या है उस पर कितना फोकस्ड है।
जी।
तो मैंने अभी तक किसी भी जनप्रतिनिधि, जैसे लोकसभा की बात हो रही है तो हम लोकसभा election से जुड़े चीज़ों की, की, की ही बात करेंगे, क्योंकि कोई भी सांसद, कोई भी सांसद से जुड़े हुए लोग ग्रासरूट लेवल पे किसी भी अपने लोकेलिटीज़ के स्कूल्स को आगे तक नहीं लेके जा पा रहे हैं या आगे उसको आ, मतलब लोगों की या छात्रों की समस्याओं को नहीं ले पा रहे हैं।
जी।
तो ये सबसे बड़ी चैलेंजेज है। तो जो भी व्यवस्था या जो भी संस्था की बात करें, जैसे पार्टीज़ की अगर हम बात करें या प्रतिनिधि की बात करें, जो शिक्षा के क्षेत्र में मजबूत, क्योंकि युवा सबसे बड़ा वोटर होगा अभी इस बार के election में, क्योंकि युवा गेम चेंजर साबित होगा, क्योंकि युवा का एक बहुत बड़ा वर्ग इसमें कंट्रीब्यूट करेगा।
जी।
तो युवाओं का जो रुझान है, सबसे बड़ी शिक्षा हो, नौकरी हो, दूसरा चीज़ उनके स्वास्थ्य संबंधी चीज़ों में खेल की व्यवस्थाएं हो, खेल की जैसे स्टेडियम की व्यवस्था हो, इन सभी व्यवस्थाओं को लाभान्वित किया जाए, संदर्भित किया जाए और उसको जनता और जनप्रतिनिधियों के बीच में आगे बढ़ाने की कार्य किया जाए।
काम किया जाए।
जी।
ब्रज जी, आपको क्या लग रहा है, पूर्वी और पश्चिमी चंपारण को देखा जाए तो एयरपोर्ट अभी तक नहीं बना है, जबकि वहीं रक्सौल में जो है एयरपोर्ट पहले से सन उन्नीस सौ बासठ से पड़ा हुआ है वैसे के वैसे। सन उन्नीस सौ बासठ के चीन के युद्ध में उस एयरपोर्ट का यूज हुआ था, लेकिन उसके बाद अब तक बंद है। क्या उस मुद्दे पे काम होना चाहिए?
हंड्रेड परसेंट होना चाहिए। और मैं जितने भी जनप्रतिनिधि है, चाहे किसी भी पार्टी से हो, उन सभी लोगों से यही निवेदन करना चाहूँगा कि अभी अपने व्यवस्थाओं को ध्यान में रखते हुए, अपनी चीज़ों को अलग रखते हुए, हमें ये जो बेसिक ज़रूरत है जिससे डेवलपमेंट होना है, विकास होना है, उस विकास की रणनीति को तय करें, क्योंकि एयरपोर्ट एक बहुत बड़ा गेम चेंजर साबित होगा। पूर्वी चंपारण और पश्चिमी चंपारण के लोगों के लिए एक सबसे बड़ा विकास की नींव है। ये होना काफ़ी ज़्यादा जरूरी है। जो भी प्रतिनिधि इसको लेके आ रहे हैं, जो प्रतिनिधि इस पे अपने दावा कर रहे हैं कि हम इसे बनवा रहे हैं, जनता जरूर उनको सपोर्ट।
अभी
सबसे बड़ा समस्या हमारे सामने एक और भी है, रोजगार की अगर हम बात करते हैं तो मोतिहारी चीनी मिल,
जी। हाँ।
मोतिहारी चीनी मिल हाँ कई सालों से बंद है।
मोतिहारी चीनी मिल एक कई सालों से बंद है।
जी।
मोतिहारी चीनी मिल पे कई कुछ दिन पहले एक किसी किसी मजदूर ने वहाँ पे कर्मचारी जो काम करे उन्होंने आत्मदाह आत्मदाह भी किया था। लेकिन अब उसके बाद भी अभी तक लगभग वर्षों से वो चीनी मिल बंद है।
नहीं लेकिन प्रधानमंत्री modi तो कह चुके हैं कि हम आएँगे तो मोतिहारी चीनी मिल का चीनी से चाय पियेंगे।
और देखिए हंड्रेड परसेंट इस बात से मैं सहमत।
से काफ़ी ज़्यादा
महत्वपूर्ण मुद्दा है। सबसे पहला मुद्दा तो रक्सौल के जो एयरपोर्ट है।
एयरपोर्ट जी।
दूसरा मुद्दा हम बात करते हैं कि यहाँ पे चीनी मिल की शुरुआत है, क्योंकि बाढ़ की बात करें तो बाढ़ में सबसे ज़्यादा महत्वपूर्ण, मैं जिस एरिया में रहता हूँ, मैं जिस इलाके से मेरे गाँव है, उस इला, वो इलाका पिछले मतलब हर साल अगर मैं देखूँ तो तीन चार महीना बाढ़ से प्रभावित होता है तिरवा क्षेत्र।
जब आप लेकिन मैं चाहूँगा कि वो बता भी दीजिए गाँव कौन सा पंचायत कौन सा।
और क्योंकि <laughs> मैं वो वो क्योंकि तिरवा क्षेत्र में पूरा का पूरा तिरवा क्षेत्र की बात कर रहा हूँ मैं।
हाँ।
मैं रक्सौल से लेके यहाँ सिंगिया चैलाहा जो रेलवे लाइन है, इस बीच में जितने भी गांव आते हैं मैं उसकी बात कर रहा हूँ।
जी।
उधर धर्मनिया से के बाद और इधर आपको आ, आगे पकड़ी दयाल मधुबनी तक। तो ये ये जो चीज़ें हैं वो कहीं ना कहीं बाढ़ प्रभावित इलाका हमेशा रहता है। और ये सबसे बड़ी समस्या है पानी की निकासी, जो काफ़ी ऐसे जगह है जहाँ पे नदी के ऊपर, नदी के आसपास लोगों ने अपना जबरन कब्जा किए हुए हैं और उसको अपने खेत में या किसी भी तरह से उसको यूटिलाइज़ किया जा रहा है।
जी।
और पानी की जो सुचारू निकासी नहीं होने की वजह से बाढ़ का जम जलस्तर जो है हमेशा से उस पर बढ़ जाता है और इसके वजह से कई सारे रोड टूट जाते हैं, जिससे यातायात संबंधी चीज़ें, मान लीजिए कि जो चीज़ हमारे पूर्वी चंपारण के मुख्यालय से बारह तेरह बीस चौबीस पच्चीस किलोमीटर जो दूर लोग दूर हैं, वो मतलब पूरे साल में एक से डेढ़ महीना दो महीना तो शहर से कट जाते हैं। उन तक रिसोर्स के मोबिलाइज होना, लोगों तक स्वास्थ्य संबंधित इशूज तो ये ये चीज़ नहीं पहुँच पाता है, क्योंकि उस समय की जो नीड होती है वो कहीं ना कहीं हम लोगों का एक उम्मीद होता है कि हमारे जनप्रतिनिधि है, इसका कोई कोई उपाय निकालेंगे।
समाधान वगैरह नहीं पहुँच जी। उपाय निकाल पाएँगे। लेकिन इस चीज़ को लेकर manish kashyap खुद इन जिन विषयों पर हम लोगों ने बात किया, इन विषयों के समाधान के लिए वो कहते हैं कि हम जिताइए, हम उसका समाधान करेंगे, अगर नहीं करेंगे तो आप हमें हटा दीजिएगा या मैं खुद रिजाइन दे दूंगा।
जी।
क्या ये कितना सही है?
मैं मैं काफ़ी हद तक मनीष भाई के इस बातों से प्रभावित हूँ और अगर वो ऐसा कह रहे हैं तो उन मुझे उम्मीद है कि वो ऐसा करेंगे भी, क्योंकि विगत जितने भी इसे अगर दिनों में manish kashyap भाई की जो लड़ाई अगर हम लोग देखें तो जिन जिन विषयों पर उन्होंने अपनी आवाज़ उठाई, जिन जिन विषयों पर उन्होंने काम करनी चाहिए, उन विषयों पर उन्होंने काम किया है। तो बेहतर है कि अगर वो इस विषय पर काम, क्योंकि ग्रास रूट प्राइमरी स्कूल से लेके मिडिल स्कूल, मिडिल स्कूल से लेके आपका इंटर कॉलेज, इंटर कॉलेज से लेके डिग्री कॉलेज, इन सभी व्यवस्थाओं पर शिक्षा के स्तर को दुरुस्त करना और दुरुस्त करने, क्योंकि शिक्षा होगा, जागरूकता होगा, युवा जागरूक है, तभी वहाँ की बेसिक समस्याएं हैं वो चीज़ निका हम लोग निकाल कर पाएंगे।
तभी कुछ हो पाएगा। लेकिन आपको क्या लग रहा है कि इस बार के चुनाव में देखा जाए तो 90 परसेंट से ज़्यादा युवा वोट देने वाले हैं, लेकिन सरकार के द्वारा जो है मात्र एक परसेंट भी युवाओं को टिकट नहीं दिया जिसमें manish kashyap है।
जी।
क्या manish kashyap को टिकट मिलना चाहिए था कि नहीं चुनाव लड़ने के लिए?
देखिए हंड्रेड परसेंट मैं इस पर तो कोई टिप्पणी नहीं करना चाहूँगा, इसलिए नहीं करना चाहूँगा क्योंकि जो पार्टी की अपनी अपनी पॉलिसीज़ हैं, चाहे किसी भी पार्टीज़ के हो, उनकी अपनी किस आधार पे वो लोग टिकट दे रहे हैं, हर किसी किसी का।
जी।
अब bihar में तो अलग ही व्यवस्था है, सबसे बड़ा बड़ा चीज़ अलग अलग समीकरण, बहुत ऐसे चीज़ों पे मैं न्यूज़ चैनल पे मैं बोल नहीं पा पाऊँगा, इसलिए नहीं बोल पाऊँगा क्योंकि अलग अलग चीज़ें अलग अलग लोग इस चीज़ को देख रहे हैं और उन लोगों का अपना अपना इसके बाद अलग अलग प्रेडिक्शंस होगा। तो इस चीज़ को हम लोग नहीं बोलते हुए भी हमें इस बात को रखना है कि युवाओं को नहीं देना किसी भी पार्टीज़ को या किसी पार्टीज़ को लेके आना, युवा को नहीं, युवा विचार को लेके आना सबसे ज़्यादा महत्वपूर्ण है कि जो युवा विचार हमारे सामने आए, जिस युवा विचार पे पूरे लोग भरोसा कर सके और लोगों का भरोसा इतना मजबूत हो जिस मजबूती से हम सभी व्यवस्थाओं को एक रूप देके जो लोकल लेवल पर जो डेवलपमेंट है उसको सुनिश्चित किया जाए।
जी। जी जी। कर सके। लेकिन वहीं अगर देखा जाए तो हम manish kashyap को अगर वोट देते हैं या manish kashyap खड़ा भी होते हैं, चुनाव लड़ते हैं, तो उनको कौन-कौन से मुद्दे पे काम करना चाहिए जिसको लेकर जनता उनको चुनेगी और वोट भी देगी?
जी हंड्रेड परसेंट। इसके लिए मैं अ, अगर मेरी बात मनीष से भाई तक पहुंचेगी तो उस जिस भी क्षेत्र से, चाहे अगर मुझे उम्मीद है कि मुझे ऐसे लग रहा था पिछले कुछ दिन पहले छौड़ादानो में ये हुआ था उनका रैली, तो मुझे था कि हाँ हमारे यहीं लोकसभा से आ रहे हैं, तो मैं काफ़ी उत्साहित भी था कि हाँ भाई आ रहे हैं हमारे, तो, तो हम लोगों से जितनी भी चीज़ें हो सकेगी विथ युवा और कमिटमेंट, क्योंकि हमें किसी पार्टी से नहीं, हमें कमिटमेंट्स और विचार सोच से सोच से प्रेरित होके ऐसा था कि हम लोग उसको अगर यहाँ से आ रहे हैं तो जो हमें एक, एक हर एक बूथ स्तर पे हर एक जगह पे लोगों की समस्याओं से बड़ी महत्वपूर्ण सुझाव ये है कि बूथ लेवल पे जितने भी लोगों की समस्याएं हैं, क्योंकि बहुत सारी समस्याएं हैं, किसी के वृद्धा पेंशन की समस्या है, किसी के इंदिरा आवास की, किसी के नाला की समस्याएं हैं, रोड में लोग जो लोकल जनप्रतिनिधि है, जैसे हम सांसद लेवल की बात कर रहे हैं, उस वहाँ पे जो मुखिया है, पंचायत है, वार्ड स्तर पे समस्याएं हैं, हर पंचायत में एक जो स्कूल है उसकी अलग समस्याएं हैं। इन सभी समस्याओं को हमें लिस्टिंग करते हुए लोगों तक उस बात तक हमें पहुंचना है कि किस तरह से इन सभी बेसिक ज़रूरतें और बेसिक लोगों की ज़रूरतों को ध्यान में रखते हुए उनको सुधार किया जाए। ठीक है, नो लो जी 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 लिस्ट, उनसे सुझाव लेना, हम ओपन ऑनलाइन कर दें, हम उनसे जाके पूछें, जैसे आप कलेक्ट कर रहे हैं, हमसे बात कर रहे हैं, अपने जितने भी लोग हैं हम, हम उनके सहयोगी हैं, हम उनको सहयोग कर रहे हैं, तो हमारे पास ये बहुत बेहतर सुझाव हो सकता है।
मतलब लोगों से अनुभव लेना, लोगों से समस्याओं का लिस्ट निकाल लेना। हाँ। हाँ।
जितने भी लोग हैं, हम ही नहीं, जितने भी जनता, जनता उनको सहयोग कर रही है, ज, तो जनता ही उनको सहयोग करके अपनी समस्याओं से को अवगत करा के उनसे निदान लेगी।
सहयोग करें, निदान लेगी।
जी।
आपको क्या लग रहा है, अगर manish kashyap चुनाव लड़ रहे हैं तो ब्रज श्रीवास्तव जी उनके साथ खड़े हैं?
नहीं, हंड्रेड परसेंट हम युवा विचारों के साथ खड़े हैं, हंड्रेड परसेंट खड़े हैं।
हाँ।
युवा विचार जितने भी हैं वो हमारे साथ हैं और हम सभी जितने भी युवा विचार के लोग हैं जो विकास चाहते हैं, जो डेवलपमेंट चाहते हैं, वो हमेशा हम सभी वैसे लोगों के साथ खड़े हैं जो लोग रियल में ग्राउंड पे काम कर रहे हैं और मनीष भाई उन लोगों में से एक।
अगर देखा जाए जरूरत पड़ी तो क्या ब्रज श्रीवास्तव जी manish kashyap के लिए चुनाव प्रचार करेंगे कि नहीं?
देखिए, चुनाव प्रचार करने की बात है तो मैं ज़रूर मनीष भाई के साथ खड़ा होकर उनके साथ प्रचार में मैं रहूँगा और मुझे उम्मीद है कि अगर वो हमारे विधान लोकसभा से आते हैं तो मैं मैं उनके चुनाव में ऐसा उम्मीद है कि मैं ज़रूर रहूँगा और मैं पूरी कोशिश करूँगा कि मनीष भाई की जो चीज़ें हैं, जो युवा विचार है, युवा सोच है, वो यहाँ से सांसद तक पहुँचे।
वो सफल हो।
जी जी ज़रूर ज़रूर।
जी जरूर जरूर। तो देख सकते हैं हमारे साथ ब्रज श्रीवास्तव जी थे जिन्होंने सारी चीज़ों को बता दिया। अब देखना यह है कि manish kashyap क्या कदम उठाते हैं और अगर manish kashyap चुनाव लड़ रहे हैं, चाहे वो निर्दलीय हो या किसी पार्टी से, तो ब्रज श्रीवास्तव जी ने कह दिया है कि वो साथ खड़े हैं। बाकी आप लोगों का क्या विचार है, आप लोगों की क्या समस्या है, कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। हो सके तो manish kashyap इसका जवाब भी देंगे। बाकी आप कमेंट करके अपना विचार साझा कर दीजिए। तब तक हमें इजाज़त दीजिए। जय हिंद।